All India Muslim Personal Law Board के अध्याक्ष मौलाना रावे हसनी नदवी का निधन All India Muslim Personal Law Board के अध्याक्ष मौलाना रावे हसनी नदवी का लंबे समय से अस्वस्त होने के बाद आज लखनों में निधन हो गया वो 94 वर्ष के थे, उन्हें लाज के लिए राय बरेली से लखनों लाया गया था, जहां डाली गंज के नदवा मदर्सा में उनकी मौत हो गई UP के पूर सीम अखिलेश यादम ने उन्हें श्रधांजली दी है, अखिलेश यादम ने ट्विट किया All India Muslim Personal Law Board के सदर हजरत मौलाना राबे हसनी नदवी साहब का इंतिकाल बेहत दुखत, दिवंगत आत्मा को शांती दे इश्वर, शोक संतप्त परिजनों के प्रती गहरी समवेतनाय भाव भीनी श्रधांजली, प्रियंका गांधी वाडरा ने भी मौलाना राबे हसनी नदवी क के निधन का दुखत समाचार मिला, इश्वर, दिवंगत आत्मा को शांती दे, शोक संतप्त परिजनों, एवं प्रियजनों के प्रती मेरी गहरी समवेतनाय फिनम रिश्रधांजली, समाजवादी पार्टी से जुड़े सैयद निजाम ने ट्यूट किया, अल्हा ताला उन के चहरे के नूर से दिल को सुकून सा मिला था, विहार के मुख्यमंदरी नितिश कुमार ने चुट किया, और इंडिया मुस्लिम परसनल लॉबोर्ट के अध्यक्ष हजरत मौलाना राबे हसनी नदवी साहब का निधन दुखत, वे एक इसलामिक विदवान थे तथा लखनो के प्रमुक चांसलर रहे थे, इश्वर से प्रातना है कि वे उन्हें जन्नत में एहम मकाम अता करे। और देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारी चैनल से जोड़े रहे।